हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज़ की जानकारी भी आपको मिलती रहे, इसके लिए घंटी भी दबाएं।
कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहु रीत, विपत्ति कसौटी जय कसे सोई साचे मीत। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आलोक की जो हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है उसके भाग इकतालीस के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त आदि गणेश। वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक ज़रूर किया करें आप। चलिए शुरुआत करते हैं आज की सीरीज़ में पृथ्वीराज की आंखें जो अध्याय है रामकुमार वर्मा कृत, वहाँ से प्रश्नों की। तो पृथ्वीराज की जो आंखें अध्याय है उसके रचनाकार कौन है? रामकुमार वर्मा। एक प्रश्न तो यहीं से बन गया। अगला देखते हैं कि पृथ्वीराज की आंखें किस विधा की रचना है। तो ये अध्याय है किस विधा की रचना है, तो ये एक एकांकी है। अगला देखिए कि पृथ्वीराज रासो के किस समय में, समय या सर्ग में पृथ्वीराज के धनुर्विद्या का वर्णन और अंत में पृथ्वीराज का शब्दभेदी बाण से शहाबुद्दीन गोरी के वध का वर्णन मिलता है। तो सड़सठवें समय के अंदर ये वर्णन मिलता है हमें। वहीं अगला प्रश्न कि चंद बरदाई द्वारा अपने ग्रंथ पृथ्वीराज रासो के कौन से समय में पृथ्वीराज के कैद होकर गौर प्रदेश जाने का वर्णन किया गया है? तो छियासठवें समय में। उसके कपड़े साफ सुथरे हैं, वेश में सादगी है, पर मुख पर दुख की रेखाएं अंकित है। किसके मुख पर दुख की रेखाएं अंकित थी? चंद बरदाई के। अगला है कि उसके शरीर से शौर्य अब भी फूट रहा है, चढ़ी हुई मूछें और रोबीला चेहरा है। उपयुक्त पंक्तियों में किसके शौर्य की बात की जा रही है? पृथ्वीराज चौहान के। मैंने कहा मनुष्य जैसे रहना सीखो, खुदा के बंदों जान से मार डालो पर एक राजा की इज्जत रहने दो। ये कथन किसने किससे कहे थे? पृथ्वीराज ने मसालची और सरदार से कहे थे। जैसे अंधकार रूपी दैत्य की जीवाएं पंक्ति में जीवाएं किसे कहा गया है? तो मसालों की लौ को दैत्य की जीवाएं कहा गया है। शेर पिंजरे में बंद रहने पर भी शेर ही कहलाता है, ये कथन किसका है? चंद बरदाई का। अगला है कि शरीर का गठा हुआ, मूछें तनी हुई, वह फौजी वेश में है, कमर में तलवार है। उपयुक्त कथन किसके लिए आया है? शहाबुद्दीन गोरी के लिए। अध्याय के प्रारंभ में जब परिचय होता है उस समय की बात है यह। चंद तुम प्राणहीन होकर मेरे पास आए हो, पृथ्वीराज ने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि चंद तलवार लेकर नहीं आया था, साथ में उसके तलवार नहीं थी, इसलिए पृथ्वीराज ने कहा कि चंद तुम प्राणहीन होकर मेरे पास आए हो।
बात करेंगे चंद बरदाई कौन था, तो एक महाकवि कवि थे वो और पृथ्वीराज के परम मित्र भी थे। क्या गौर के आदमी इतने निर्दयी होते हैं? क्या गौर के आदमी इतने निर्दयी होते हैं? ये कथन किसका है? चंद बरदाई का। अगला देखते हैं तेरह नंबर प्रश्न है, इतना कहने के बाद भी मैं जीवित हूँ, उपयुक्त कथन में मैं किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? पृथ्वीराज चौहान के लिए। जिन संतृप्त आंखों में सौंदर्य सुधा पान की मादकता रहती थी, आंखें अब नहीं रही। जिन संतृप्त आंखों में सौंदर्य सुधा पान की मादकता रहती थी, वो आंखें अब नहीं रही। ये कथन किस पाठ से लिया गया? पृथ्वीराज की आंखें जो अध्याय है वहाँ से। अंधे के पैर चूम रहे हो, अंधे के पैर चूम रहे हो, उसकी आंखें नहीं चूमते, कैसी खूबसूरत आहा। ये कथन किसका है? शहाबुद्दीन गोरी का। अगला है कि सुल्तान आवाज़ पर तीर मारने के लिए आंख की ज़रूरत नहीं होती, कथन किसका है? चंद बरदाई का। पृथ्वीराज की आंखें एकांकी में पात्र अख्तर, पृथ्वीराज की आंखें जो एकांकी उसमें पात्र है एक अख्तर, वो क्या है? एक सिपाही है। पृथ्वीराज की आंखें जो एकांकी है इसके अंदर किसके विश्वासघात की बात कही गई है? तो जयचंद के विश्वासघात की बात कही गई है। वहीं आगे हम बात करें कि तुम हमेशा मुझे सुल्तान के बजाय सिपाही समझो, सिर्फ सिपाही। गोरी ने ये वाक्य किससे कहे थे? तो चंद से कहे थे कि मैं एक सिपाही हूँ, तुम मुझे हमेशा सिपाही समझो। पृथ्वीराज रासो के छियासठवें और सड़सठवें समय को और किस नाम से जाना जाता है, या दूसरे नाम क्या है? तो पहला छियासठवां जो समय है उसको बड़ी लड़ाई समय कहा जाता है और सड़सठवें को बाण भेद समय भी कहा जाता है। अध्याय के प्रारंभ में ये पंक्तियाँ दी गई है, वहाँ से ये प्रश्न लिया गया। तो शुक्रिया दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर करें।